सो, कल हमने सीख लिया था स्ट्रक्चर मैपिंग के बारे में, राइट, कि मार्केट में बॉस कहाँ होता है, चौक कहाँ होता है और कैसे हम मार्केट में स्ट्रक्चर आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कहाँ हमारा स्विंग हाई पॉइंट है और कहाँ हमारा स्विंग लो पॉइंट। ठीक है, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं pullbacks and inducement के बारे में, और ये क्यों ज़रूरी है, इसके दो रीज़न है। सबसे पहला, अगर आपने ये चीज़ नहीं सीखी तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपकी पूरी मैपिंग रॉन्ग हो सकती है, जिसकी वजह से नंबर टू आपका पूरा स्ट्रक्चर आइडेंटिफाई करना बेकार चला जाएगा, because सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों को पुल बैक्स फाइंड करने में ही होती है। लोगों को पुल बैक्स नहीं समझ में आते कि पुल बैक्स बेसिकली कहाँ पर बने हैं, ठीक है, एंड inducement कहाँ पर बना है, राइट। बिकॉज अगर आपको पुल बैक समझ में आ जाएंगे तो आपको inducement समझ में आ जाएगा। So hello and welcome to my channel, my name is Bharat and I am a smart money trader. और मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे चैनल पे आपको रॉ कंटेंट मिलने वाला है, लेकिन उसमें नॉलेज जो है वो बहुत बढ़िया मिलेगी। आपकी हेल्प ऐसे होगी कि आपको कोई भी पेड कोर्स लेना पड़ेगा अनलेस एंड अनटिल आपके सर के ऊपर से चीज़ें जा रही हैं। हाँ हाँ, तो लेकिन विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम स्टार्ट करने वाले हैं आज pullbacks and inducement के बारे में। मैं आपको इतने एग्जाम्पल देने वाला हूं कि आज के बाद आपको डाउट कभी रहेगा ही नहीं कि pullbacks क्या होते हैं और inducement क्या होता है। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। पुल बैक बहुत बहुत सिंपल टॉपिक है, येट लोग उसको कॉम्प्लिकेट बना रहे हैं, ठीक है, बट एक बार अगर आप पुल बैक सीख गए तो आप inducement सीख जाओगे। ठीक है, अच्छा, कल हमने बात करी थी कि मार्केट जब अपने हायर हाई हायर लोस बनाता है, ठीक है, और एक अप ट्रेंड में देखा जा रहा होता है, तो हम कैसे आइडेंटिफाई अपने स्विंग हाई और स्विंग लो पॉइंट को करते हैं। तो उसके लिए हमने बोला था कि जब मार्केट अप ट्रेंड में होता है तो वो ऐसे कुछ पुल बैक्स बनाता है, राइट। एंड ये बहुत बेसिक बुकिश स्ट्रक्चर है, और जब मार्केट इसको ब्रेक करता है देन inducement होता है और फिर मार्केट जो है वो ऊपर जा सकता है, राइट। तो ये हमारा हायर हाई हायर लोस का स्मार्ट मनी के अकॉर्डिंग स्ट्रक्चर बनता है। बट जो प्रॉब्लम लोगों को आती है वो ये कि ये कहाँ पर है, ये एज इन चार्ट्स में कैंडल स्टिक्स के थ्रू हम कैसे स्पॉट करें, राइट। बिकॉज बुकिश स्ट्रक्चर में तो ऐसे बना है जो बहुत सिंपल हो जाता है लोगों को आइडेंटिफाई करना, बट जब हम बात कर रहे हैं कैंडल्स की तो कैंडल्स में ये कैसे दिखेगा, राइट। तो इसका भी मैं आपको आज सोल्यूशन देने जा रहा हूँ, तो ठीक है, तो मेक श्योर आप अपने साथ नोटबुक पेन रखें एंड उसके साथ साथ नोट्स बनाते रहिए। प्लस अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो you can watch this video later, like share या कुछ भी करके वॉच लेटर में डाल के छोड़ दीजिए, ठीक है। चलो सीखते हैं फिलहाल के लिए पुल बैक्स कैसे बनते हैं कैंडल्स के थ्रू, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम्पल देने वाला हूँ, आप इन सबको ड्रॉ कर लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, चलो एक बेसिक एग्जाम्पल जो आपका एक कैंडल के pullback का होता है वो ये, ठीक है, जो एकदम बेसिक डेफिनेशन वाला है वो ये कि जब भी कोई कैंडल बनेगी, ठीक है, जब भी कोई कैंडल बनेगी, मैं इसका कलर कर दे रहा हूँ ग्रीन ताकि आपको एक आइडिया लग जाए, राइट, और इसकी ओपेसिटी बढ़ा दे रहा हूँ, ठीक है। जब भी आपको कोई कैंडल ग्रीन मिलेगी और एक मैं रेड और अलग से लगा के रख रहा हूँ ताकि आपको समझाने में मुझे आसानी, ठीक है, और इसका कलर हम कर लेते हैं रेड, राइट। चलो, तो जब भी मार्केट अप ट्रेंड में जा रही है, ठीक है, एक कैंडल बनी, दूसरी कैंडल बनी, तीसरी कैंडल बनी, but as soon as market इस लास्ट कैंडल का, जो भी उसकी लास्ट कैंडल होती है, उसका लो ब्रेक कर देगा, ठीक है, हम उसे pullback मानेंगे, ठीक है। इट डजेंट मैटर उसके बाद मार्केट कहाँ जाता है, उसके बाद मार्केट नीचे आता है, ऐसे ऐसे बनाता है या फिर ऐसे बनाता, ऐसे बनाता है, राइट, या फिर मार्केट जो है वो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है, कैसा, ऐसा। इट डजेंट मैटर मार्केट ऐसा स्ट्रक्चर बनाता है या ऐसा स्ट्रक्चर, ठीक है, आपका pullback बन चुका है। क्यों? क्योंकि इसी को हम लोग pullback देखते हैं। ये है आपका pullback, क्लियर है। अभी नीचे मैं एग्जांपल भी दिखाऊंगा और आपको मजा आने वाला है। इसमें pullback सीख गए तो आप inducement सीख गए, और inducement सीख गए तो आप स्ट्रक्चर मैपिंग सीख गए, फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। जितने लोग कहते सर एंट्री नहीं समझ में आती, या मुझे pullbacks नहीं आते, या मुझे आ, समझ नहीं आ रहा कैसे मैपिंग करनी है, तो बस उनके लिए ये वीडियो जो है वो लास्ट वीडियो है, ठीक है, आप देखते रहिएगा। ये है पहला एग्जाम्पल pullback का। अच्छा, कभी कभी क्या होगा कि मार्केट जो है, चलो एक रख दे रहे हैं, एक और कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल बनाता हूँ। मार्केट ने एक बहुत बड़ा कैंडल बनाया, ठीक है, और उसके अंदर मार्केट ने कुछ छोटी छोटी कैंडल्स बनाई, ठीक है, एक दो, एक हुआ, देन ये आई दूसरी कैंडल, देन ये आई तीसरी कैंडल, ऐसे, ठीक है। क्या ये pullback है? नहीं। क्यों? हमने अभी बात करी है कि मार्केट अपने लास्ट कैंडल के लो को ब्रेक करेगा। तो आप कहेंगे सर लास्ट कैंडल तो ये है, इसको भी ब्रेक करा गया है। फिर आप कहेंगे सर लास्ट कैंडल तो ये भी है, इसको भी ब्रेक करा गया, राइट।
बट फिर inducement, सॉरी, फिर pullback क्यों नहीं? बिकॉज मार्केट को अपने इस कैंडल को ब्रेक करना ज़रूरी था, ठीक है। इस कैंडल को जब तक मार्केट ने ब्रेक नहीं किया, हमारी नई कैंडल की फॉर्मेशन हुई नहीं है। ये पूरी कैंडल एक ही कैंडल के अंदर मानी जा रही है, ये पूरी कैंडल्स एक ही कैंडल के अंदर मानी जा रही है, जिसका मतलब अभी कैंडल का हाई एंड लो प्रोटेक्टेड है, ठीक है। जब भी आपको ऐसे एग्जाम्पल दिखेंगे तो आप उसको एक valid pullback, pullback वो है, pullback मीन्स क्या होता है, पॉज लेना, कि मार्केट जो है बाइंग आई, बाइंग के बाद थोड़ा सा हॉल्ट ले रहा है, उसको pullback बोलते हैं। बट एक स्मार्ट मनी के स्ट्रक्चर में valid pullback के लिए आपका कैंडल का लो ब्रेक होना जरूरी है। तो इस कैंडल का valid pullback बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिंपल है, अगर मार्केट इसके लो को ब्रेक कर देता है ऐसा, ठीक है, तो ये एक valid pullback बन गया है, ठीक है। ये सेकंड एग्जाम्पल है, याद रखिएगा। इसे बोलते हैं हम इनसाइड कैंडल्स। जब तक मार्केट जो है वो कैंडल के अंदर कैंडल बना रहा है तो वो सारी इनसाइड कैंडल्स हैं एंड उनका कोई एज अ pullback में रोल नहीं है। बट एज सून एज वो कैंडल का लो ब्रेक होता है, दैट मीन्स कि pullback वैलिड हो चुका है, ठीक है। चलो फिर थर्ड पे आ जाते हैं एग्जाम्पल पे। थर्ड एग्जाम्पल के लिए बहुत सिंपल है, मैंने एक कैंडल बनाई। अब हुआ क्या, इसी कैंडल ने, ठीक है, इसी कैंडल ने हाई भी ले लिया इस कैंडल का और लो भी ले लिया, ठीक है, चाहे वो उससे लिया हो चाहे वो विक से लिया हो, ठीक है, इट डजेंट मैटर, चाहे ऐसे लिया हो चाहे यहाँ पे करके ऐसे एक विक फॉर्मेशन कर दी हो, ठीक है, इट डजेंट मैटर, मार्केट ने pullback बना लिया है, ठीक है, मार्केट ने pullback बना लिया है। इस मूव को हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ऐसे ऐसे, ठीक है, ये मार्केट का एक pullback बना हुआ है, ठीक है। मार्केट ने लास्ट कैंडल का लो ब्रेक किया है, बिल्कुल किया, दैट मींस ये एक valid pullback है, ठीक है। ये है आपका थर्ड एग्जाम्पल, ठीक है। तो ऐसे ही चार्ट्स में अलग-अलग एग्जाम्पल्स के थ्रू आप pullbacks को आइडेंटिफाई कर सकते हैं जो स्मार्ट मनी के अकॉर्डिंग वैलिड माने जाते हैं। अच्छा, अगर हमें इन्हें चार्ट्स में देखना हुआ तो जैसे फर्स्ट एग्जांपल मैं आपको बीटीसी का वन, वन डे का चार्ट दिखाता हूँ, ठीक है। ये सब pullbacks है, इन्हें pullbacks क्यों बोला जा रहा है ध्यान से देखिएगा, हम सिर्फ pullback सीख रहे हैं, राइट। ये देखिए, ठीक है, मार्केट ने यहाँ चलिए, ये देखिए मार्केट के लिए जो लास्ट कैंडल थी वो ये थी, ठीक है। अच्छा, लास्ट कैंडल ने क्या इसका लो ब्रेक करा है? नहीं, तो अभी pullback तो नहीं बना है। फिर मार्केट में ये कैंडल बनी हाई, नेक्स्ट हाई कैंडल, क्या मार्केट ने इसका लो ब्रेक करा है? कहाँ पर करा है? यहाँ पे किया है। तो एज सून एज मार्केट ने इसका लो ब्रेक किया, दैट मीन्स ये एक valid pullback बन गया है, ठीक है। दैट मीन्स ये एक valid pullback यहाँ पर मार्केट ने बना लिया है। अब मैटर नहीं करता इसके बाद मार्केट और कितनी नीचे कैंडल्स बनाए, ठीक है, मैटर नहीं करता क्योंकि pullback बन गया है। अब उसके बाद मार्केट यहाँ से कितनी भी कैंडल्स बना लेता, ठीक है, मार्केट यहाँ से कितनी भी कैंडल्स बना लेता, एक दो तीन चार, ठीक है, ये सब पूरा pullback के अंदर काउंट होगा, ठीक है। pullback को होने के लिए मार्केट को उसका हाई और लो ब्रेक कर, सॉरी, उस कैंडल का लो ब्रेक करना जरूरी है इन एन अप ट्रेंड। देखो ये कितना प्यारा एग्जांपल है, इसमें आप समझ जाएंगे कि pullback कब हुआ है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मार्केट जब डाउन ट्रेंड में थी तो कैंडल एक का हाई ये था और कैंडल का लो ये था, ठीक है। अब for a market to make a valid pullback in a down trend, market को ऐसा बनाने के लिए ये मार्केट को लास्ट कैंडल का हाई ब्रेक करना जरूरी है फॉर डाउन ट्रेंड, ठीक है। क्या मार्केट ने इस कैंडल में करा? नहीं, दो इस कैंडल का हाई ब्रेक हो गया अगर आप ध्यान से देखेंगे, बट क्या इस मार्केट ने इस कैंडल ने ब्रेक किया इसका हाई? नहीं। तो ये सारी इनसाइड कैंडल्स है, जितनी भी कैंडल्स आप ये देख रहे हैं ये सारी इनसाइड मूव की कैंडल है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद एक चीज और हुई, ठीक है, जितनी भी ये आप कैंडल्स देख रहे हैं ये सारी, एक सेकेंड थोड़ा और अच्छा कलर लेते हैं, ठीक है, ये सारी इनसाइड मूव। इस कैंडल का pullback कब कंप्लीट हुआ? जब मार्केट ने इस कैंडल के हाई को यहाँ पे ब्रेक किया। तो इसका मूव एक्चुअली में अगर हम देखेंगे तो देखेंगे ऐसे, ठीक है, कैसे देखना है, ये नीचे आया, फिर ये ये ऊपर गया, फिर ये नीचे आया। अच्छा, लेकिन एक चीज और भी है, अगर एक pullback बन रहा है, ठीक है, तो वो pullback तब तक कंप्लीट नहीं होता फॉर अ डाउन ट्रेंड, मैं बात कर रहा हूँ, जब तक उसका लो ब्रेक ना हो तब तक वो pullback तो है ही नहीं उस स्ट्रक्चर के लिए। उस स्ट्रक्चर के लिए जिसमें आप Smart Money Concept में मैप करेंगे, ये pullback पूरा कंप्लीट तब होगा जब ये लो जो है वो ब्रेक होगा, तब जाके एक वैलिड पूरा pullback बनेगा, जिसे हम ऐसे देखेंगे, ठीक है, तो इस मूव को pullback तभी काउंट किया जाएगा जब तक मार्केट इस लो को ब्रेक कर पाएगा। अच्छा, अगर सपोज मार्केट ने इस लो को ब्रेक नहीं किया तो क्या? तो तब ये है कि अगर सपोज मार्केट यहाँ पर आए और मार्केट ने यहीं से ऊपर निकल गया, तो क्या मार्केट ने अपना कैरेक्टर चेंज कर दिया है? नहीं। ठीक है, कैरेक्टर चेंज करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि मार्केट को क्या करना ज़रूरी है, चौक करना ज़रूरी है, और उसके लिए क्या ज़रूरी है, आपको अपने स्विंग पॉइंट्स पता होने चाहिए। ठीक है, तो फिलहाल के लिए ये मूव सिर्फ पूरा pullback के अंदर ही आएगा। ये पूरा जो मूव है ये मार्केट के लिए एज अ pullback ही काउंट करा जाएगा फॉर अ डाउन ट्रेंड। मतलब अगर आप इसको देखेंगे तो आप इसको देखेंगे दिस एंड दिस. ठीक है, मैटर नहीं करता इसमें lower high lower low pull backs बन रहे हैं। अगर एक डाउन ट्रेंड का valid pullback बनाना है तो मार्केट पहले ऐसे आया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, तो एक पूरा pullback कंप्लीट होता है, जैसे यहाँ पर। ठीक है, अच्छा ठीक है, तो ये भी एक pullback का एग्जाम्पल हमें मिल गया। ठीक है, और दिखाता हूँ pullback का एग्जाम्पल, इसको हटा दिया जाए फिलहाल के लिए। ठीक है, ये देखिए, अब जहां पे लोगों को कंफ्यूजन होती है कि क्या ये pullback है कि नहीं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये कैंडल का हाई है, ये कैंडल का लो है। अब प्रॉब्लम ये लोगों को आती है कि सर इस कैंडल का हाई तो ब्रेक हो गया है, तो ये तो pullback हो रहा है, और लोग इसको कैसे प्लॉट करते हैं ऐसे, बट नहीं, ये pullback नहीं है, बिकॉज जो लास्ट कैंडल है वो उसका हाई और लो प्रोटेक्टेड है, एंड जब तक उसका हाई और लो प्रोटेक्टेड रहेगा तब तक उसका pullback होना है ही नहीं। मतलब एज इन जब तक उसके हाई और लो प्रोटेक्टेड है तब तक उसके अंदर बनने वाली सारी कैंडल्स ये इनसाइड कैंडल्स है। ठीक है, तो इनको काउंट आप करेंगे ही नहीं और इनको आप अवॉइड करिए। ठीक है, अब आते हैं यहाँ पर, ये भी एक टिपिकल एग्जाम्पल है, देखते हैं। तो इसका हाई है यहाँ पे और इसका लो है यहाँ पे। क्या ये एक pullback है? नहीं, ये भी pullback नहीं है। क्यों नहीं है? Because for a pull back to happen market को लास्ट कैंडल का हाई ब्रेक करना चाहिए था, जो इस कैंडल में नहीं हुआ।
ठीक है, इसलिए ये एक valid pullback नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं। क्या यहाँ पे कोई valid pullback बना है? देखो जैसे ये कैंडल है, अब ये कोई pullback नहीं है। मार्केट ने हाई ये है इस कैंडल का, इस कैंडल का लो ये है। इसके अंदर होने वाला जितना मूव है, चाहे वो जिस ऑर्डर में बने, राइट, हम ऐसे चाहे आप इसको ऐसे देख सकते हैं, बट क्या ये pullback है? नहीं। क्यों नहीं है? Because market के ये सारा मूव जो है वो इनसाइड कैंडल्स का मूव है और आपके लिए ये इनसाइड मूव किसी काम का नहीं है। अच्छा ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हमें अप ट्रेंड के आ, उसका मिला है, क्या बोलते हैं, pullback का। देखिए कैसे, अभी हम सिर्फ pullback सीख रहे हैं, वो कहाँ कैसे क्यों बनते हैं ये सब नहीं सीख रहे। ठीक है, देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये वाला पहले यहाँ से मूव लेते हैं, ये एक valid pullback क्यों है पहले ये समझ लेते हैं। मार्केट का हाई है ये, कैंडल का लो था ये, ठीक है। अब लोग कहेंगे सर ये कैंडल का लो आपने कहा है कि जब तक ब्रेक नहीं होगा तब तक जो है वो pullback नहीं है, बट अगर आप एक चीज ध्यान से देखिए, ध्यान से मतलब किस कितना ध्यान से, बहुत ध्यान से देखिए, तो मार्केट में इस कैंडल का लो इस कैंडल ने ब्रेक कर दिया है, यानी सबसे हाई कैंडल हमारी अब ये बन गई है। और अब मार्केट को pullback बनाने के लिए इस कैंडल के लो को ब्रेक करना जरूरी था, जो क्या मार्केट ने किया है अब आप खुद बताइए, करा है कि नहीं। उसके बाद कितनी कैंडल्स बने अभी हम उसको गौर नहीं करेंगे, वो आगे वाले चैप्टर्स में है। बट क्या मार्केट ने pullback बनाने के लिए लास्ट कैंडल के हाई के लो को ब्रेक करा है यहाँ पर इस कैंडल पे? अगर करा है तो हमारा pullback यहाँ पर कंप्लीट हुआ है, pullback हुआ है, बट वो वैलिड है कि नहीं उसके लिए मार्केट को इसका हाई ब्रेक करना जरूरी था, जो है यहाँ। और इसी को कभी-कभी हम लोग फेल्ड pullback भी कहते हैं। मार्केट ने यहाँ ब्रेक नहीं किया, बट वो कॉन्सेप्ट बात क्या है, फिलहाल के लिए हम सिर्फ ये सीख रहे हैं कि pullback कैसे बन रहा है। क्या ये pullback है? चलो ये देख लेते हैं। देखो अगर आप ध्यान से अब देखोगे, यहाँ पे लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है। मार्केट में हाई कैंडल ये थी, ठीक है, लोग कहेंगे सर देखिए इस कैंडल का लो तोड़ गया है तो ये pullback हो गया है, but I am sorry to say ये pullback नहीं है। क्यों नहीं है? अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये कैंडल इस बड़ी वाली कैंडल के अंदर है, यहाँ पर देखिए और यहाँ पर, तो जब तक इस कैंडल का हाई और लो प्रोटेक्टेड है, ये पूरा इनसाइड मूव था। फिर मार्केट ने इस कैंडल का हाई यहाँ पर तोड़ा, बिल्कुल सही बात है। तो अब ये हमारी हाईएस्ट कैंडल हो गई, राइट। तो अगर ये हमारी हाईएस्ट कैंडल हो गई है तो इसका लो टूटना चाहिए था pullback बनने के लिए, बट क्या इसका लो टूटा? नहीं। अगर इसका लो नहीं टूटा है तो ये एक valid pullback नहीं है, ठीक है, अगर ही है, क्लियर है। अच्छा, और एग्जाम्पल्स आप देखना चाहेंगे आई होप. ये देखिए यहाँ पर ये कैंडल लो हाई पे हाई ब्रेक कर रही है, पहले इसका हाई ब्रेक करा, गुड, फिर इसका हाई ब्रेक करा, गुड, इसका लो अभी ब्रेक नहीं हुआ है, फिर इसका हाई भी ब्रेक हुआ, इसका लो ब्रेक नहीं हुआ, ठीक है। फिर ये हमारी हाईएस्ट कैंडल बन गई यहाँ पे, right. And as soon as market ने ये हाई पर लगा दिया तो इसका लो टूटना चाहिए था एक pullback के लिए, जो यहाँ पर टूट गया। तो ये हमारा एक valid pullback मार्केट ने बना दिया, ठीक है। ये कोई इनसाइड मूव नहीं है, ये एक valid pullback है, राइट। तो आई होप आपको pullback समझ में आ गए होंगे कि pullbacks कैसे कहाँ पर बनते हैं, ठीक है। अगर आपको pullback समझ में आ गए हैं तो अब हम कर लेते हैं एक बार जरा, मैंने कहाँ बनाया था यार, ठीक है, रुकिए जरा एक सेकंड। चलो मैं आपको inducement सिखा देता हूँ अब। अरे ये बना यहाँ पे, चलो ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ ठीक है, आ जाओ। अच्छा, अब हमने ये चीज़ तो सीख ली कि pullback क्या होते हैं, बट फिर inducement कहाँ होता है, स्ट्रक्चर मैपिंग क्या होती है पूरी, वो समझ लेते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा हटाते हैं, यहाँ पे एक फ्रेश चार्ट पे लेते हैं। देखो अब आपने एक बार ये सीख लिया कि मार्केट में जो है वो pullbacks बन रहे हैं, राइट। मार्केट में pullbacks मार्केट लेता हुआ ही जाता है और ये pullbacks होना ज़रूरी है। आप अगर खुद भी सपोज आप एक जर्नी से दूसरी जर्नी कंटिन्यू कर रहे हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, कि आपको एक प्लेस से दूसरी प्लेस जाना है, तो आप क्या कंटिन्यूअस जाएंगे या आप भी हॉल्ट लेते हुए जाएंगे अगर जर्नी लंबी है, ठीक है। ऑब्वियसली आप भी हॉल्ट करेंगे, पेट्रोल डलवाएंगे, सब करेंगे, राइट, गाड़ी रोकेंगे, चाय पानी पियेंगे, सब कुछ करेंगे। तो सेम वे मार्केट के साथ भी यही है। मार्केट की वो अगर अपनी सफ़र की तरफ, टारगेट की तरफ बढ़ना है तो मार्केट भी हॉल्ट लेते हुए जाता है और इन्हीं हॉल्ट्स का नाम हमने pullback दिया है। तो ये जो हॉल्ट है इन्हीं को हम लोग करेक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। अब मार्केट एक क्या है, इल्यूजन क्रिएट करता है। जब मार्केट आपको ये दिखाता है दैट मैं हायर हाइज हायर लोज बनाते हुए ऊपर जा रहा हूँ, ठीक है, उसके बाद मार्केट एक फेक इल्यूजन क्रिएट करता है कि अब देखो मैंने अपना डायरेक्शन बदल लिया, ठीक है। मार्केट ये फेक इल्यूजन दिखाता है दैट मैंने अपना डायरेक्शन बदल दिया और अब मैं बियरिश मार्केट हो गया हूँ, जो हमें सिखाया गया है। अब इसमें एक चीज़ और क्या होती है, यहाँ पे जो लोगों को ईएमए वाले होते हैं उनको क्या होता है, या फिर जो ट्रेंड लाइन वाले होते हैं, एक बार मैं उनका भी दिखा दे रहा हूँ, ऐसे ट्रेंड लाइन जा रही होती है, या फिर ईएमए भी एक बार बना के दिखाता हूँ। ईएमए के लिए क्या ले सकते हैं हम लोग, ये ले लेते हैं ब्रश, ऐसे कुछ ईएमए जा रहा होगा, है ना, और ऐसे फिर ईएमए आ जाएगा, ऐसा कुछ, ठीक है। तो लोगों को क्या लगता है कि अब मार्केट बुलिश टू बेयरिश हो गया है, ठीक है, तो हमें अब शॉर्ट करना चाहिए। बट प्रॉब्लम ये है कि वो ये मिस कर जाते हैं कि मार्केट का डायरेक्शन अभी भी बुलिश है, ये एक inducement है। inducement मतलब क्या हुआ, फॉल्स ब्रेकआउट है, ब्रेकडाउन बोल सकते हैं, फॉल्स ब्रेकडाउन, राइट। और इसी का नाम हमने inducement दिया है, ठीक है, जिसको मैं पर्सनली एक्स बना के दिखाता हूँ, ठीक है। तो मार्केट में मेरे लिए ये एक फेक मूव है, ये एक inducement है, ठीक है। तो इससे होगा क्या, इससे ये होगा दैट हमें एक नीचे डिमांड जोन आइडेंटिफाई करना है। वो यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है और भी नीचे भी हो सकता है, ठीक है। अभी कॉन्सेप्ट वो जानना ज़रूरी नहीं है कि डिमांड जोन कहाँ है, जानना ये ज़रूरी है कि मार्केट कैसे रिएक्ट कर। फिर मार्केट इस जोन के आसपास टैप करके ऊपर की तरफ चला जाता है। अच्छा, इससे होता क्या है, इससे ये होता है कि जो लोग यहाँ पर ट्रैप होते हैं, क्योंकि अगर आप ये ध्यान से देखेंगे तो आपको लगेगा कि मार्केट ने ब्रेक ब्रेकआउट दिया, टैप किया, ऊपर गया, नीचे आ गया, ट्रेंड लाइन भी ब्रेक हो गई है, अब मार्केट जो है वो नीचे की तरफ जा सकता है यहाँ से ऐसे, ठीक है। आप लोग ये, ये कौन एंटिसिपेट करता है, ये एंटिसिपेट करते हैं रिटेलर्स। आप रिटेलर नहीं हो, अब आपको ये बात जाननी चाहिए, आप स्मार्ट मनी trader हो, ठीक है। तो ये आप लोग एंटिसिपेट करेंगे कि मार्केट अब नीचे जा सकता है एज अ रिटेलर, लेकिन और वो यहाँ से क्या करेंगे, शॉर्ट करना चाहेंगे, राइट। स्टॉप लॉस वो यहाँ पर भी लगा सकते हैं, यहाँ पर भी कहीं पे, या इस जोन के ऊपर, ठीक है। और वही हम स्मार्ट मनी ट्रेडर्स का टारगेट बनता है, या मैं बोल सकता हूँ वही हमारी क्या है, प्रॉफिट है, वही इनके लिए रिटेलर्स के लिए ट्रैप है, ठीक है। और इन्हीं से हम बेनिफिट लेते हैं। कैसे, हम वो यहाँ पे कहीं टारगेट करेंगे, यहाँ यहाँ कहीं पे, और हम as a smart money traders एक जोन को आइडेंटिफाई करके अप यानी लॉन्ग पोजीशन लेते हैं यहाँ का स्टॉप लॉस लगा के एंड इसका टारगेट लगा के, क्योंकि यहाँ पे क्या है, लोगों के स्टॉप ऑर्डर्स पड़े होंगे और वही हमारा मेन पैसा है, ठीक है। तो ये होता है inducement. तो inducement क्या है? Inducement एक फेक आउट है, inducement एक ट्रैप है जो मार्केट बनाता है। अब वो चाहे ऐसा ट्रेंड लाइन की बेसिस पे बनाए या मार्केट जो है वो कभी-कभी ऐसे भी बना सकता है, ठीक है। मुझे नहीं पता कितने लोग ये सब आपको बताते होंगे। ऐसे ट्रैप करके भी बना सकता है कि मार्केट आप गया, फिर आपको लगेगा कि मार्केट ने जो है, एक सेकंड मैं इसको रिमूव कर दूं, ठीक है, अगर आप मुझे एक सेकंड देंगे, चलो ये हो गया, बाकी चीज़ हम दे, ठीक है, इसको थोड़ा अच्छा। तो यहाँ पे क्या आइडियोलॉजी एज अ रिटेलर की होगी, आपकी भी क्या होगी कि मार्केट सपोर्ट रेजिस्टेंस था, मार्केट ने यहाँ पे कर दिया इसका ब्रेक। ब्रेक करने के बाद आपका सबसे पहला वो क्या रहेगा कि मार्केट अब ऊपर जाएगा। तो इसमें देखो दो लोगों ट्रैप होते हैं। सबसे पहले ट्रैप होता है बायर, क्यों? क्योंकि उसको लगता है कि ब्रेकआउट आ गया। इन सबसे कैसे दूर रहना है ये सब सीखेंगे। अच्छा, यहाँ पे कौन ट्रैप होता है? सेलर, जिसको लगा कि मार्केट ने इसको तोड़ दिया है और अब मार्केट नीचे जा सकता है और अब वो शॉर्ट पोजीशन लेंगे। और यही हमारे लिए क्या है? Inducement, ठीक है, यही हमारे लिए inducement है। मार्केट अपने डिमांड जोन से टैप करके फिर ऊपर की तरफ, ये निफ्टी में मैंने बहुत देखा है होते हुए, जा सकता है, ठीक है। निफ्टी भी सिखाएंगे, ऑप्शंस पे भी कैसी चीज चलती है। ऐसे मार्केट रिएक्ट करके दोनों को ट्रैप करके भी ऊपर जा सकता है। इन सबसे कैसे बचना है सब सीखेंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए inducement I hope आपको समझ में आ रहा होगा धीरे धीरे कि मार्केट inducement कहाँ लेता है या क्या होता है। अच्छा, तो ये inducement जब समझ में आ गया आपको कि ये लास्ट pullback होता है, मतलब ये वाला pullback आपके लिए inducement नहीं है। अगर आपको pullback समझ में आ गया तो आपको ये पता चलना चाहिए ये inducement नहीं है। जो लास्ट ब्रेक होता है, कौन सा लास्ट pullback जो ब्रेक होता है वो inducement माना जाता है, ठीक है। उसके अलावा अगर ये भी ब्रेक हो रहा है तो इसको हम लोग एज एन inducement नहीं देखेंगे, ठीक है। अगर ये भी ब्रेक हो रहा है तो हम इसको एज एन inducement नहीं देखेंगे, राइट। ये हमारे inducement सिर्फ वो पहला pullback होता है, ठीक है। और वो हमें किस चीज में हेल्प करता है? वो हमें हेल्प करता है हमारा स्विंग हाई पॉइंट मार्क करने में कि ये मेरा स्विंग हाई पॉइंट हो गया, ठीक है। फिर swing low point, swing low point तभी कंफर्म होता है जब मार्केट स्विंग हाई को ब्रेक कर, चाहे वो ऐसे करे डायरेक्ट, चाहे वो ऐसे करे, कैसे, ये सब चीजें भी हम सीखेंगे, ये सब क्या होता है, कैसे भी करे, बस इसको जब ब्रेक करेगा, ठीक है, तभी आप जो है अपने स्विंग किसको, लो को, ठीक है, हायर लो को, तभी आप मार्क करेंगे, ठीक है, जो हमने कल सीखा था। अच्छा, ये हमें समझ में आ गया कि swing high swing low points कहाँ बन रहे हैं, क्लियर है। बट एक छोटा सा कॉन्सेप्ट जो I don't know बहुत से लोग मिस कर जाते हैं वो ये भी है, जब मैंने बोला कि मार्केट इसको ब्रेक करे, अब मार्केट दो तरीके से ब्रेक कर सकता है। एक अच्छी सी कैंडल बना के ब्रेक कर सकता है, ठीक है, क्या बोला मैंने, अच्छी सी कैंडल बना के ब्रेक कर सकता है, राइट। एक ये हो गया ब्रेक करना। दूसरा, मार्केट ने इस हाई को ब्रेक नहीं किया, इसके नीचे ही रहा, लेकिन मार्केट ने इसको एज अ विक बना के ब्रेक कर दिया, ठीक है। मार्केट इसके नीचे रहा और मार्केट ने इसको एज अ, एक सेकेंड, ओ यहाँ पे मार्केट ने इसको एज अ, अरे ये बन ही नहीं रहा, क्या हो गया, ऐसा करता हूं मैं इसी को वो बना लेता हूँ, ठीक है, बीच में आ जाओ, ये भी नहीं बन रहा, कोई बात नहीं। मार्केट ने क्या बना लिया, इसको देखो, ये यहाँ पे इसको लेके आता हूँ, अरे बीच में क्यों नहीं आना चाहिए, चलो हटाओ, ठीक है, टाइम नहीं वेस्ट करेंगे। मार्केट ने विक बनाई है, ठीक है, मैं विक इससे बना लेता हूँ। हमारा ड्राइंग वाला कहाँ है टूल, ये मार्केट ने एक विक ऐसे बना दी ये, ठीक है, यहाँ पे विक बना दी, रादर देन क्लोज करने के अलावा विक बना दी। अब आप मुझे बताइए क्या ये एक वैलिड ब्रेक है? नहीं। स्मार्ट मनी के अकॉर्डिंग एक वैलिड ब्रेक तभी होगा जब मार्केट जो है वो प्रॉपर ब्रेक देगी इस स्विंग हाई के ऊपर, और तभी आपका ये चीज होगा। अगर मार्केट ने विक बनाया है तो आपका हायर लो कंफर्म नहीं हुआ है, ठीक है। तो एक बार फिर मैं आपको पूरा स्ट्रक्चर मैप करके दिखा रहा हूं एक अप ट्रेंड का, ताकि आपको पूरा आइडिया हो जाए, ठीक है। मार्केट ऐसे चलेगा, ठीक है। पुल बैक्स, आपने पुल बैक सीख ली है, आपको पुल बैक्स आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। मार्केट इसको लेगा जिसको हम inducement बोलते हैं। जब मार्केट ने इस inducement को लिया, और याद रखिएगा inducement हमेशा अपने आप को बोलिएगा, जैसे आप स्क्रीन की तरफ देख रहे हैं तो आपके लेफ्ट में inducement आपको देखना है, राइट में नहीं। ये भी लोग गलती करते हैं, हमेशा inducement लेफ्ट में देखना है कि मार्केट ने लेफ्ट वाले पुल बैक को ब्रेक किया है, राइट वाले नहीं, ठीक है। तो फिलहाल लेफ्ट वाले को ब्रेक करना है, ये हमारा inducement हुआ। inducement होने के बाद ये हमारा हाई मार्क हुआ। हाई मार्क होने के बाद अब हम इसको नीचे आए, थोड़ा ऊपर जाए। जब हमने ये ब्रेक किया तो ये हमारा क्या हुआ, हायर लो कंफर्म, और ये प्रोसीजर चलता रहेगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, जिसको हम लोग बॉस बोलते हैं, राइट। उसके बाद ये चलता रहेगा, कब तक चलता रहेगा, जब तक मार्केट जो है वो अपने, ठीक है, जब तक मार्केट, ये क्या हुआ हमारा हायर हाई हायर लोज यहाँ पे हो गया। क्यों हुआ? क्योंकि हमारा यहाँ पे हो गया है inducement, ठीक है। inducement कैसे बन रहा है ये मैटर नहीं करता, pullback होना मैटर करता है, राइट। ये हमारा ब्रेक हो गया बॉस। अब हमारा चौक कब होगा, यानी हमारे नज़रों में एज अ स्मार्ट मनी की नज़रों में मार्केट जो है वो बुलिश टू बेयरिश कब कन्वर्ट होगा, जब मार्केट जो है वो इस लास्ट स्विंग पॉइंट को तोड़ेगा, इस pullback को नहीं तोड़ेगा, अब इस स्विंग पॉइंट को जब तोड़ेगा तो एक स्मार्ट मनी की नज़रों में तब जाके चेंज ऑफ कैरेक्टर, जिसको हम बोलते हैं कि मार्केट बेयरिश हो गया है फ्रॉम बुलिश, ठीक है, तब माना जाता है, ठीक है, तब जाके यहाँ पे चौक हुआ है। अच्छा, अब यहाँ पर क्या हुआ, ये देखिए, आप कहेंगे सर ये तो स्विंग हाई पॉइंट है, बिल्कुल है, यहाँ पे आप मार्क भी करेंगे, आपको वैसे ही करना है जो आपको सिखाया गया है। वो अलग बात है कि मार्केट ने यहाँ पर क्या किया, देखो हम लॉसेस, इसीलिए हम कहते हैं लॉसेस तो होंगे ही। मार्केट यहाँ आया, डिमांड जोन पे आया मान लेते हैं, बट मार्केट ने नहीं रिएक्शन दिया या दिया वो फेक कर दिया, ठीक है। तो मार्केट ये भी कर सकता है, आप हमेशा बैंक से लड़ नहीं सकते या बड़े-बड़े प्लेयर से, उनके फुटप्रिंट पे चल सकते हो। जब आपको समझ में आ गया कि मार्केट बेयरिश हो गया है, राइट, तो आपके लॉसेस तो होंगे ही, बट जब आपको समझ में आ गया तो अब आप क्या करेंगे, अब आप लोअर हाई लोअर लो की ट्रेड लेंगे, ठीक है। ऐसे कुछ आया, मार्केट ने इस inducement को लिया, अब आपको क्या, अब आपको ये नहीं प्लान करना है ऊपर की, अब आपको प्लान करना है जब मार्केट ने इस inducement को ले लिया, ठीक है, तो आपका क्या कंफर्म हो गया, लोअर लो कंफर्म हुआ, क्या मार्केट एक लोअर लो बना रहा है, यानी अब मार्केट एक बेयरिश मोड में। फिर आप क्या देखेंगे मार्केट में, आप ये देखेंगे कि मार्केट नीचे आया, नीचे आया, नीचे आया, ब्रेक करा, एज सुन एंड ब्रेक किया, याद रखिएगा विक नहीं होनी चाहिए, प्रॉपर क्लोजर होना चाहिए, ठीक है। मार्केट ने यहाँ ब्रेक किया, जब मार्केट ने ब्रेक करा तब आपकी नज़रों में as a what break of structure हुआ है, और जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाएगा तब आपका यहाँ पे क्या कंफर्म होगा, लोअर हाई कंफर्म होगा, ठीक है। इसे कहते हैं एक स्मार्ट मनी का स्ट्रक्चर, जिसमें पुल बैक्स अब आपको पहचानना आ गए हैं, inducement आपको पहचानना आ गया। अगर आप एक चीज और ध्यान से देखेंगे तो lower, lower high lower low बनते हुए एज इन बियरिश ट्रेंड में भी आपको लेफ्ट साइड में ही अपने किसको pullback यानी inducement को ढूंढना है। जब आप हायर हाइज करेंगे तो भी आपको देखना है, आपका लेफ्ट हैंड की तरफ आना चाहिए, ये लेफ्ट है, ये लेफ्ट है, ठीक है। हमेशा लेफ्ट की साइड आपको inducement दिखेगा, pullbacks कहीं भी दिख सकते हैं, inducement की मैं आपको बात कर रहा हूँ, वो आपको हमेशा लेफ्ट साइड में दिखेंगे, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा हो। I hope इस वीडियो से आपने नोट्स बनाए हो और सीखा हो कि मार्केट कैसे चलता है, मार्केट कहाँ ट्रैप करता है। हम आगे वाले लेक्चर्स में और भी बहुत चीज़ें सीखने वाले हैं। So for that kindly like this video, subscribe to my channel and do comment and join my community on Telegram, so that अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं और कमेंट में भी लिख सकते हैं, ठीक है। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।